सो वेलकम फ्रेंड्स, अगर आपकी जो है वो वेबसाइट जो है वो bioinformatics firms से रिलेटेड है, ओके, जो कि बायो, bioinformatics जो है वो यूजुअली आप जानते हो कि statistics, mathematics, physics, chemistry, इन सभी के प्रॉब्लम्स को भी जो है वो काउंटर करती है। तो मीन्स आप dot com, dot in, dot O R G, dot net इन सभी के अलावा आप डिफरेंट जो है वो टी एल डी भी यूज़ कर सकते हो, टॉप लेवल डोमेन जैसे यहाँ पे दी गई हैं। तो ये सभी भी जो है वो आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है अगर आपको .com की डोमेन नहीं मिल रही हो या फिर .in नहीं मिल रही हो या फिर .org नहीं मिल रही हो, तो you can also try for other options. क्योंकि देखो कई बार होता है कि पहले जो है वो लोग टी एल डी खरीद लेते हैं और बाद में उसे जो है वो ब्रोकर के थ्रू बेचते हैं। तो वो आपको मत करना है, वो मत करो क्योंकि उसमें आपके बहुत पैसे वेस्ट हो जाएंगे। उससे अच्छा है कि आप जो है वो एक अच्छा सा नीस अपना जो है वो नेम ब्रांड का चूज़ करो और उसके बाद जो है वो आप इन सभी के हिट एंड ट्रायल करके देखो कि आपके लिए कौन सूट कर रहा है, और बी स्पेसिफिक कि आपका जो वर्क है, आपका जो काम है, उससे रिलेटेड ही जो है वो आप टीएलडी लो, और वो थोड़ा सा लॉन्ग टर्म में भी आपको देख के लेना चाहिए ताकि बाद में आपको दिक्कत ना हो। और ये तो इसकी प्रोज हुई। और जो कौन साइड होती है इसकी, मीन्स डिसएडवांटेज साइड, कि देखो कभी-कभी जो है वो इसकी जो रिन्यूअल चार्जेस होती है वो थोड़ी ज़्यादा होती है। तो उस केस में आपको जो है वो अलर्ट रहना है कि ऐसे नहीं हो कि रिन्यूअल चार्जेस बहुत हायर हो as compare to dot com या .in, जो कि बहुत सस्ते पड़ते हैं। और इन सभी के थोड़े से कंपेरेटिवली ज़्यादा होते हैं, लेकिन आपको जो है वो, वो आइडिया देख लेना है कि रिन्यूअल चार्जेस कितने पड़ रहे हैं और उससे अकॉर्डिंगली जो है वो आप अपना बेस्ट टीएलडी चूज़ कर सकते हो। ओके, एंड uh, मैं आपको इस ब्लॉग का लिंक दे दूंगा, आप इसको और भी अच्छे से देख लेना। और इन सभी को आपको भी ये फैक्टर्स है, पांच फैक्टर्स जिसे आपको जो है वो कंसिडर करने चाहिए वाइल परचेजिंग। तो देखो इसमें आपको ब्रांड नेम ये सभी तो देखना ही होता है, और थोड़ा जियो स्पेसिफिक भी होना पड़ता है कि आपकी वेबसाइट कहाँ पे जो है वो आप एसईओ करोगे ये सभी भी। ओके, और अपना इंडस्ट्री के बारे में भी जो है वो आपको पता होना चाहिए। ओके, और आपके कॉम्पिटिटर्स कौन कौन से हैं वो भी आपको पता होनी चाहिए कि वो क्या कर रहे हैं। ओके, ताकि आपको जो है वो पता चल पाए। Okay, so thanks for watching the video and have a good day and don't forget to subscribe and keep exploring.